डीडवाना शहर में पुरानी एसबीआई बैंक के पीछे लाखों रुपए की लागत से पूर्व मंत्री यूनुस खान के द्वारा सब्जी मंडी का निर्माण आज के 10 साल पहले करवाया गया था। इस सब्जी मंडी का निर्माण सब्जी विक्रेताओं को लेकर कराया गया था, ताकि शहर में जो हाथ ठेला चालक है, जो सब्जी विक्रेता है, उनको वहां पर एक स्थायी स्थान मिल सके, इसको लेकर सब्जी मंडी का निर्माण कराया गया था। लेकिन सब्जी मंडी के निर्माण को आज 10 साल से अधिक समय बीतने को आ गया है, लेकिन अभी तक इनमें दुकानों का आवंटन नहीं हुआ है, जिसकी वजह से ये सब्जी मंडी खंड में तब्दील होती हुई नजर आ रही है। साथ ही इस सब्जी मंडी को लोगों ने अब कचरे का गोदाम भी बना लिया है, लेकिन नगर परिषद ने अब तक दुकानों का आवंटन नहीं किया है। अगर दुकानों का आवंटन होता है तो शहर की जो यातायात व्यवस्था बदहाल है वह भी सुचारू रूप से सही हो जाएगी, लेकिन इस ओर ध्यान कोई नहीं दे रहा है। वहीं सब्जी मंडी के मामले को लेकर नगर परिषद आयुक्त से बात की तो उन्होंने कहा कि मैंने नया पदभार ग्रहण किया है, अभी तक इसकी फाइल देखी नहीं है, आपके द्वारा अवगत कराया गया है। इसको दिखवाकर आचार संहिता समाप्त होने के बाद में जो भी प्रक्रिया रहेगी नीलामी की या आवंटन की, वह एक कमेटी का गठन कर करवाई जाएगी और बिल्कुल इस पर कार्रवाई करते हुए आचार संहिता समाप्त होने के बाद में इनका आवंटन किया जाएगा और जो हाथ ठेला चालक है वह व्यवस्थित हो जाए और एक अच्छा संदेश जाए।
अभी मैंने तो इसकी फाइल देखी नहीं है, मैं अभी नया हूँ, लेकिन आपने ये चीज़ बताई है तो मैं अभी इसको दिखवा लेता हूँ। और मोस्ट प्रॉब्लली हम जो आचार संहिता समाप्त हो जाएगी उसके बाद यदि नीलामी या जो आवंटन की जो भी प्रक्रिया रहेगी हम एक कमेटी में लेके और इसको यथा जल्दी से जल्दी हम इसका आवंटन करवाते हैं। जी बिल्कुल इसकी है, हम इसको दिखा के और आचार संहिता के बाद है हम इसका आवंटन करेंगे ताकि जो लोग यहाँ खड़े हैं हाथ वाले वगैरह है वो व्यवस्थित हो जाए और इस शहर को है एक अच्छा संदेश आए।